ए नामवाले दो हजार Чॉबेश बड़ी खुश खबरी जोतिश अनुसार किसी भी व्यक्ति के नाम के पहले अख्षर के आधार पर उसके आने वाले कल अर्थात भाविश्य के बारे में जाना जा सकता है यही नहीं बलकि व्यक्ति के नाम के अक्षर से व्यक्ति के स्वभाव के बारे में भी अनुमान लगाया जाता है आज हम आपको ए अक्षर से शुरू होने वाले नाम वाले लोगों के स्वभाव और साल 2024 में ए से नामवाले लोगों के लिए साल 2024 का राशी फल बताने जा रहे हैं इसमें हम जानेंगे एकशर से नामवाले लोगों का स्वभाव, सिख्षा, करियर, लव-लाईफ, आर्दिकिस्ति और स्वास्त कैसा रहेगा आने वाले साल 2024 में सबसे पहले जानेंगे एक्षर से नाम वाले लोगों के सुभाव के बारे में एक्षर से नाम वाले लोग सुभाव से शान्त मिजाज और केरिंग सुभाव के होते हैं इन लोगों की सबसे खास बात यह होती है कि ये लोग खुद को किसी भी परिश्जिती में आसानी से डाल लेते हैं भीर में भी अपनी अलब पहचान बनाना ये काफी अच्छे से जानते हैं ये अपनी लाइफ में अपने प्यार और अपने करीबी रिश्टों को बहुत ही एमियर देने वाले होते हैं इन लोगों में बातों को मन में दबाने वाली प्रविर्थी बहुत खास होती है इनके मन में क्या चल रहा है ये जानना वहाकई मुश्किल काम है ये दिल के सच्चे और भरोसे के लायक होते हैं, अपनी भावनाओं को लेकिने दूसरों के सामने जाहिर नहीं होने देते, लाइफ में रिस्क और कोई भी फैसला लेने से ये घबराते नहीं हैं, अपनी सूजबू से ये हर काम को मिंटो में निप्टा देते हैं, लेकिन प् पूरे वर्ष चात्रों को अनुकूल परिणाम मिलने की संभावना है वर्ष की सुरुवात में भले ही आपको मिश्रत परिणाम मिलेंगे लेकिन साल जाते जाते आपको सिक्षा में बहतरिन परिणाम दे कर जाएगा इस समय आपकी बुद्धी का तीब्र विकास होगा जिसस परिणाम की त्यारी कर रहे विद्यार्थियों के लिए वर्ष परिक्षा में अच्छे अंकों की प्राप्ति का होगा अब बात करेंगे एसे नाम वाले लोगों की नौकरी व्यवसाइग के बारे में राशीपल अनुसार आपके लिए आने वाला साल नौकरी व्यवसाइग के लिहाज से शुब है इस वर्ष आप अपने नौकरी व्यवसाइग में खुब मेहनत करेंगे और सफलता के और अग्रेसर होंगे बिजनस करने वाले जातकों को भी अपने द्वारा किये गए प्रय रखें किसी भी फैसले पर पहुंचने से पहले किसी बड़े वजानकार की राये अवस्ते ले लें कुल मिलाकर साल आपके करियर और नौकरी के लिए काफी अच्छा रहेगा अब बात करेंगे एसे नाम वाले लोगों के प्रेम विवा के बारे में राशी पल अनुसार प्रेम और विवाईक मामलों में साल मिले जुले परिणाम लेकर आएगा कुछ प्रेमी जोड़ों को प्रेम विवा की सौगात मिलने की संभावना है तो वहीं कुछ ऐसे जातक जो अरेंज मैरेज के लिए इंतजार कर रहे थे उनकी शादी के योग है ये साल आपके रिष्टे के लिए उतार चड़ा उभरा होने के बावजूद भी प्रेम जीवन के बहतर जाने की उमीद है पार्टनर्स के सायोग और सामन जसे से प्रेम समधों में मधूरता बनी रहेगी लवर्स एक दूसरे को समझने का बहतर प्रियास करेंगे और एक द हैं चाहे हाला जो भी हो परिवार के सदस्यों के साथ बहस आदी से बचें और धहरी बनाए रखें हर परिस्तिती में अपना विश्वास डगमगाने ना दें परिवार के सदस्य आपको जरूर सहीयोग करेंगे संतान पक्षिकी और से कोई बड़ा समाचार प्राप्थ हो स होगी तो वहें पैतरक संपत्ति का लाब भी आपको मिलने की योग हैं अतिरिक ताय में भी वृद्धि के योग हैं इस वर्स आपकी आर्थी किसिती पहले के मुकाबले बहतर रहेगी जिस वजह से आप इस वर्स धन संजय करने में भी सफल रहेंगे लेकिन आपको इस बा स्वास्ति के लिहाज से इस साल बहतर रहने की उमीद है इस वर्स आपका मानसे के स्वास्ति बहतर रहेगा एक्सराइज वर योग को आप इस वर्स अपने जीवन का हिसा बना सकते हैं आपके स्वास्ति में इस दौरान सकारात्मक बदलावाएंगे कुछ जातक जिम भी ज कर सकते हैं वैसे तो कुल मिलाकर स्वास्त के लिहास से साल अच्छा है अगर आपको हमारी द्वारा दी गई ये सभी जानकारियां पसंद आई हो तो आप उपचान उसके चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शियर करना ना भूले